जैसा कि आपको पता है ठंड बढ़ती जा रही है और सर्दिया अपना रिकोर्ड तोड रही है ऐसे मुसम में आपको एक चीज की ज़ुरत है वो है रूम हिटर वैसे तो रूम हिटर कई टाइप के आते हैं लेकिन स्पेशली इस वीडियो में हम क्वाट्स रूम हिटर के बारे में ही डिसकस करेंगे अगर आप कन्फ्यूज है कि आपको कौन सा रूम हिटर लेना चाहिए तो उपर आई बटन पर आपको मेरी रूम हिटर बाइन गाइड करने के मिल जाएगा वहां से आप अपने लिए एक अच्छा रूम हिटर सेलेक्ट करके पर्चेज कर सकते हैं क्वार्ड रूम हिटर के बारे में बताने से पहले मैं आपको एक बात किलियर कर दूँ कि अगर आपके घर में एक से पांच साल तक के छोटे वच्चे हैं तो आप क्वार्ड रूम हिटर बिलकुल ना लें ऐसी सूरत में आपको ओल बेस्ट रूम हिटर ही खरीदना चाहिए क्योंकि यह पैट और छोटे बच्चों के लिए बिलकुल सेफ होता है अगर आपका बज़ड लो या टाइट है इसी सूरत में आप क्वार्ड रूम हिटर की तरफ जा सकते हैं क्वार्ड रूम हिटर स्पेशली स्पोर्ट हिटिंग के लिए जाने जाते हैं यानि कि यह चोटे केविन या चोटे रूम को आसानी से गरम कर सकते हैं पहले नंबर पर हमारे पास उसा क्वार्ड्स रूम हिट राता है जिसका मोडर नंबर क्यू एच थ्री डबल जिरो टू है यह स्पोर्ट हिटिंग के लिए बनाया गया है और यह स्मॉल रूम को कवर कर सकता है यह लगबग देड़ सो से दो स्कार फीट तक के रूम को असान इसे कवर कर सकता है इसमें आपको दो हीट सेटिंग 400 वाट और 800 वाट के मिल जाती है यह स्पेशली लो पावर कंजेप्शन के लिए डिजाइन किया गया है इसकी बोड़ी पाउडर कोटिड है जो को प्रिवेंट करती है इसमें आपको सेफटी टिप और स्विच मिल जात यानि कि अगर यह हो दा सकता है तो यह सिसमें आपको एक साल की वारंटी और ऑर हिट प्रोटेक्शन बिल जाती है इसकी प्रennial रचिंग लगबग आपको बारा सो पचास के असपास की मिल जाती है इसका वेट लगबग 2.5 kg के असपास का है अगर हम इसके कौन की बात करें तो यह बड़े और मीडियम रूम को गरम नहीं कर सकता है सेकेंड नमबर पर जो रूम हिटर आता है वो है एवर रेडी QH800 इसका मोडल नमबर QH800 है यह भी स्पेशली स्पोर्ट हिटिंग के लिए बना हुआ है और इसमें आपको दो हीट सेटिंग मिल जाती है चारसो वाट और आटसो वाट की इस रूम हिटर में भी आपको सेफटी टी पाउर स्विच मिल जाता है इसकी पाउर कंजेप्शन आटसो वाट की है यह है ISI सेटिफाइड प्रोड़क्ट है इसकी बोडी हार्ट प्लास्टिक की बनी हुई है और सामने की तरफ इसमें स्टील की फ्रेम लगी हुई है इसमें आपको पाउर इंडिकेटर मिल जाता है और इस हिटर के वारंटी एक साल की है और अगर इसकी प्राइसिंग की बात करें तो यह भी लगबग 12.50 के असपास आपको मिल जाता है अगर हम इसके कौन्स की बात करें तो यह लार्ज रूम के लिए बिल्कुल भी सूटेबल नहीं है आप इसको स्मॉल रूम और मीडियम रूम के लिए बाइक कर सकते हैं अगला जो रूम हिटर है वो है सिंगर की तरफ से सिंगर क्वार्ट्स हीट ग्लोब पलस इसका मोडल नंबर है क्वार्ट्स हीट ग्लोब पलस यह भी स्पोर्ट हीटिंग के लिए बना है और इसमें भी आपको टू हीट सेटिंग 400 वाट और 800 वाट की मिल जाती है इसकी बोड़ी हाड प्लास्टिक की बनी हुई है और सामने की तरफ आपको इसमें फ्रेम मिल जाती है सेटि के लिए इसमें आपको ओवर हीट प्रोटेक्शन की सेटि मिल जाती है इसमें आपको टिप ओवर सेटि स्विच मिल जाता है अगर यह गिरता है तो यह हीटर को अटोमेटिक बंद कर देता है इस रूम हीटर पर आपको एक साल की वारंटी मिल जाती है और इसका वेट लगबख 1.5 किजी के असपास है अगर हम इसके प्राइसिंग के बात करें तो इसके प्राइसिंग लगबख 12 सुके असपास की है और अगर इसके कौन्स की अगर हम बात करें तो यह एक ISI certified product नहीं है और यह large room के लिए भी बिल्कुल suitable नहीं है आप इसको small और medium room में असाली से इस्तिमाल कर सकते हैं फॉर्थ नंबर पर जो room heater हमारे पास आता है वो महराजा white line keto है यह भी specially specially sport heating के लिए बना है इसमें आपको दो tube मिल जाती है इसमें आपको दो heat setting मिल जाती है 400 watt और 800 watt की इस room heater में आपको overheat protection safety tip over switch मिल जाता है यह ISI marked एक product है इस room heater पर आपको एक साल के warranty मिल जाती है इसकी shockproof insulating body है cool to touch आपको इसमें body मिल जाती है और अगर हम इसके pricing के बात करें तो यह लगबख 14 सूर्पे के आसपास आपको मिल जाता है इनकी सभी की pricing vary कर सकती है अगर आप festive season या sales season में आप इनको purchase करेंगे तो इनकी pricing आपको थोड़ी कम देखने को मिल सकती है इस room heater के अगर cons की बात करें तो यह सिर्फ छोटे room के लिए suitable है फिफ्ट नमबर पर जो room heater आता है वो Hevels Company की तरफ से Hevels Cozio Quartz Room Heater जिसका model नमबर है Quartz Room Heater यह भी spot heating के लिए बना हुआ है इसमें आपको दो quarts की tube मिल जाती है इसमें आपको दो heat setting 400 watt और 800 watt की मिल जाती है इस room heater में आपको tip over safety switch मिल जाता है इस room heater में stainless steel का reflector लगा वो है जो corrosion को रोकता है इस room heater पर आपको दो साल की warranty मिल जाती है अगर हम इसके weight की बात करें तो इसमें आपको 2 kg का weight और अगर इसके pricing की बात करें तो यह हैं लगबग आपको 2000 रुपे के आसपास मिल जाता है अगर हम इसके cons की बात करें तो यह है large room के लिए बिल्कुल भी suitable नहीं है इन सभी room heater के purchasing link आपको description में मिल जाएंगे वहां से आप इनको direct purchase कर सकते हैं अगर आपको इनके बारे में कोई और जानकारी चाहिए तो आप नीचे सीदे link पर जाकर और अधिक जानकारी इनके बारे में e-commerce platform Amazon या Flipkart से ले सकते हैं 6 नंबर पर V guard की तरप से quads room heater मिलता है जिसका model number RH2QT1000 room heater है यह भी sport heating के लिए बना हुआ है इसमें आपको दो heat setting 400W और 800W की मिल जाती हैं इन में से अगर आप एक tube को use करना चाहते हैं तो आप 400W पर set कर सकते हैं अगर आप दोनों tube या ज़्यादा गरम लेना चाहते हैं तो 800W पर select कर सकते हैं यह feature लगबग सभी room heater में है इस room heater में आपको overheat protection की सुविधया भी मिल जाती है इस room heater में भी आपको automatic tip over safety switch मिल जाता है अगर हम इसके weight की बात करें तो इसका weight लगबग 1 kg के आसपास का है अगर हम इसकी warranty की बात करें तो इस heater पर आपको एक साल की warranty मिल जाती है और यह है आपको लगबग 1250 रुपए के आसपास आपको मिल जाएगा अगर हम इसके cons की बात करें तो we guard के जो service center है वो चुनिंदा जगहों पर available है और यह room heater small room के लिए बना है 7th number पर जो room heater हमारे पास है वो zigma company की तरब से है जिसका model number आपको नीचे screen पर मिल जाएगा यह room heater specially sport heating के लिए बना हुआ है इसमें भी आपको two heat setting यानी 400 watt और 800 watt की मिल जाती है यह small room के लिए specially design किया गया है इसमें आपको overheat protection मिल जाता है इसमें आपको safety tip over switch की swidhya भी मिलती है और यह है एक ISI certified energy saving product room heater है अगर हम इसके weight के बात करें तो इसमें आपको 2.7 kg weight और इसमें आपको एक साल के warranty मिल जाती है यह room heater लगबग आपको 11 रुपे के आसपास मिल जाएगा अगर हम इसके cons की बात करें तो यह especially small room के लिए design किया गया है medium और large room के लिए यह बिलकुल काम नहीं करेगा एक नमबर पर inalsa की तरप से inalsa quads V2 room heater है जिसका model number quads V2 है यह especially spot heating के लिए design किया गया है इस heater में भी आपको 2 heat setting 400 watt और 800 watt की मिलती है जिने आप ठंड के इसाप से adjust कर सकते हैं कि आपको कितनी गर्मी चाहिए इसमें आपको safety power switch मिल जाता है और 8 की protection आपको इसमें मिल जाती है यह ISI certified product है इसका weight लगबग 2 kg की आसपास का है और इस room heater पर आपको एक साल की warranty मिल जाती है अगर इसके कीमत की बात करें तो यह है लगबग आपको 1200 से लेकर 1300 रुपे की आसपास मिल जाए तो यह थे हमारी list के 8 top and best quads room heater इन में से आप कोई भी अपने budget और brand के हिसाब से purchase कर सकते हैं इन सभी के purchasing link आपको description में मिल जाएंगे जहां से आप इने direct link पर जाकर purchase कर सकते हैं अगर आपको quads room heater से related कोई भी suggestion या सुझाव या कोई problem है तो आप मुझे नीचे comment box में पूछ सकते हैं मिलते हैं किसी next वीडियो में तब तक के लिए आप इस वीडियो को like, share जरूर कीजिए मेरे channel को subscribe कीजिए तब तक के लिए धन्यवाद